हेलो दोस्तों, आप सभी का Allaboutsocius में स्वागत है और यह samajshastra की IGNOU Series है। आज दोस्तों इसमें हम लोग एक नए टॉपिक को या यूँ कहें कि एक नए समाजशास्त्री के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अभी तक में जो भी samajshastra विषय को स्थापित करने में या samajshastra को एक विषय के रूप में गढ़ने में जिन जिन समाजशास्त्रियों के योगदान थे उनके बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा कर चुके हैं। जैसे कि samajshastra के पिता ऑगस्ट काम्टे, इसके बाद से Karl Marx, Durkheim, Thorstein Veblen, Vilfredo Pareto, George Simmel, ये जो जितने समाजशास्त्री हैं यह सभी samajshastra के बिल्कुल प्रारंभिक समाजशास्त्रियों में से माने जाते हैं। ऐसा माना जाता है कि इन्होंने ही samajshastra को एक विषय के रूप में प्रतिस्थापित करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इन्हीं कड़ी में एक और भी ऐसे समाजशास्त्री हैं जिनके बिना samajshastra अधूरा माना जाएगा, वह हैं max weber. आज से हम लोग max weber के बारे में चर्चा करने वाले हैं और इनकी क्या अवधारणाएँ हैं, क्या कॉन्सेप्ट हैं, इनके बारे में अपने आगे के लेक्चर्स में भी डिटेल में चर्चा करेंगे। आज हम लोग max weber के जीवन परिचय के बारे में चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि अगर किसी समाजशास्त्री को या किसी भी व्यक्ति को समझना है, उसकी थ्योरीज को समझना है, उसके कॉन्सेप्ट को समझना है, तो उसके जीवन के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। क्योंकि किसी भी व्यक्ति का जो व्यक्तित्व होता है वह अपने पूरे जीवन में किस प्रकार से अपना जीवन व्यतीत किया है उसका प्रभाव उसके जीवन व्यक्तित्व पर देखने को मिलता है। max weber का जन्म जर्मनी के थुरिंगा शहर में 21 अप्रैल 1864 को एक प्रोटेस्टेंट परिवार में हुआ था। इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। अपने माता-पिता के सबसे बड़े पुत्र थे यह। weber के पिता पश्चिमी जर्मनी के व्यापारियों तथा वस्त्र निर्माताओं के परिवार में पैदा हुए थे। दृढ़ प्रोटेस्टेंट विश्वासों के कारण यह परिवार कैथोलिक धर्म प्रधान क्षेत्र साल्जबर्ग से भगा दिया गया था। weber के जन्म के समय उनके पिता एरफर्ट में मजिस्ट्रेट थे तथा सक्रिय राजनीति में उनकी रुचि थी। weber के पिता व्यवस्था पक्ष के एक बुर्जुआ राजनीतिज्ञ थे, अर्थात जो उस समय गवर्नमेंट सत्ता में थी, तथा वह काफ़ी एक अच्छा जीवन व्यतीत कर रहे थे। परंतु weber की माता बड़े धार्मिक विचारों वाली महिला थी। उन्हें कैल्विनवादी कर्तव्य भावना पर बहुत अधिक विश्वास था।
उनकी बहुत सी बातें अपने पति से भिन्न थीं। प्रारंभिक शिक्षा तथा समाजीकरण आखिर में max weber का कैसा था? तो weber बचपन में बहुत कमज़ोर थे, उन्हें खेल से ज़्यादा पुस्तकें ज़्यादा पसंद थीं। वह किशोरावस्था में व्यापक अध्ययन कर अपनी बौद्धिक रुचियाँ विकसित कर चुके थे। उनका पालन पोषण बौद्धिक वातावरण में हुआ था। छोटी सी अवस्था में ही वह त्रिस्के, साइबल, दिल थे तथा प्रसिद्ध इतिहासवेत्ताओं से मिल चुके थे। उन्होंने गोते, स्पिनोजा तथा इमैनुअल कांट आदि के विचारों को भी पढ़ा था। भाषा, इतिहास तथा साहित्य में उन्हें श्रेष्ठ माध्यमिक शिक्षा मिली थी। फिर भी अपने स्कूली काल में weber संकोची तथा अंतर्मुखी प्रकृति के थे। स्कूल के अध्यापक weber की अनुशासनहीनता तथा सत्ता के प्रति अनादर की भावना की अक्सर शिकायत करते रहते थे। अठारह में 18 वर्ष की आयु में weber हाइडलबर्ग चले जाते हैं। यहाँ आकर संकोची तथा अलग थलग रहने वाला weber अचानक सक्रिय हो गए तथा समाज में लोगों से मिलने जुलने लगे। विश्वविद्यालय में वह छात्रों के बीच लोकप्रिय हो गए, परंतु उन्होंने तीन सत्रों के बाद अपनी शिक्षा पूरी किए बगैर स्ट्रासबर्ग में नौकरी शुरू कर दी। दो वर्ष की सैनिक नौकरी के पश्चात अठारह में weber अपने माता-पिता के पास वापस लौट जाते हैं। अपनी शिक्षा पूरी करने के लिए वह बर्लिन विश्वविद्यालय में प्रवेश ले लिए। गाटिंगन विश्वविद्यालय में भी उन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। इन दिनों जब वह घर पर ही रह रहे थे, weber को अपनी माँ के व्यक्तित्व तथा धार्मिक मूल्यों से परिचित होने का बहुत ज़्यादा मौका मिला। विद्यार्थी के रूप में weber ने बर्लिन विश्वविद्यालय के अध्यापकों के साथ बहुत घनिष्ठ संबंध स्थापित किए। उन्होंने अठारह में history of commercial societies in the Middle Ages पर अपनी पीएचडी का शोध प्रबंध लिखा था। या आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि आगामी परीक्षाओं में यह पूछा जा सकता है कि max weber के पीएचडी का शोध प्रबंध आखिर में कौन सा है या किस नाम से है। तो यह है history of commercial societies in the Middle Ages, या अठारह में इन्होंने शोध प्रबंध लिखा था। इनका जो पोस्ट डॉक्टरल था, अर्थात उत्तर डॉक्टरी, यह क्या होता है, पीएचडी के बाद भी जो लोग आगे रिसर्च के फील्ड में कंटिन्यू करते हैं तो उसे पोस्ट डॉक्टरल कहते हैं। पोस्ट डॉक्टरल का इन्होंने जो शोध प्रबंध लिखा था वह था रोमन अग्रेरियन हिस्ट्री, अर्थात इनका पोस्ट डॉक्टरल शोध प्रबंध का जो नाम है वह है रोमन अग्रेरियन हिस्ट्री।
और उत्तर डॉक्टरीय शोध प्रबंध समाप्त करने पर वेबर ने बर्लिन विश्वविद्यालय में प्राध्यापक का पद ग्रहण किया तथा इसी समय वह विश्वविद्यालय के विधि संकाय अर्थात लॉ फैकल्टी में शैक्षिक पद पर भी बने रहे। इन दिनों में वेबर के रहन सहन के तरीके में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए। धीरे धीरे वह आत्मसंयमी की भांति अनुशासित हो गए और इस प्रकार से वह काफ़ी एक डिसिप्लिन तरीके से अपना जीवन जीने लगे। यहाँ पर बौद्धिक विकास और उनकी कृतियों का चर्चा कर लेते हैं हम लोग। तो अठारह सौ तिरानवे में max weber का मारियन स्निगर से विवाह हो जाता है। विवाह से पहले उनकी नियुक्ति फ्राइबर्ग विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर के रूप में हो गई थी। यहाँ वेबर की अनेकों वार्ताओं तथा भाषणों से उनकी महान विद्वता के दर्शन हुए। अठारह सौ पंचानवे में the national state and economics policy पर दिए गए उनके भाषण पर अनेकों विद्वानों का ध्यान आकर्षित हुआ था। यह जो पॉइंट है यह भी बहुत ज़्यादा अपने आप में महत्वपूर्ण है। अगर दे दिया गया कि the national state and economics policy पे किसने भाषण दिया था तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि यह max weber ने दिया था। अठारह सौ छियानवे में वेबर को हाइडलबर्ग में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर के रूप में नियुक्त कर दिया गया था। धीरे धीरे वहाँ के बुद्धिजीवियों में उनका एक प्रमुख स्थान प्राप्त हो गया। इस प्रकार ईसाई सामाजिक राजनीतिक दल में सक्रिय होकर वेबर ने राजनीति में रुचि लेना प्रारंभ कर दिया था। वेबर ने उस समय जर्मनी की सामाजिक राजनीतिक परिस्थितियों पर अनेक लेख प्रकाशित किए। वह अपने बौद्धिक तथा राजनीतिक कार्यकलापों दोनों में एक साथ ही सक्रिय हो गए, परंतु अठारह सौ अंठानवे में अचानक इस होनहार जीवन में बाधा पड़ गई और वह किस प्रकार से थी? अपने पिता की निरंकुश प्रताड़ना के विरुद्ध माँ का बचाव करते समय एक तनावपूर्ण बहस के थोड़ी देर बाद ही वेबर के पिता का देहांत हो गया। बाद में वेबर ने यह महसूस किया कि पिता के प्रति उनका वह व्यवहार सही नहीं था तथा जिसकी वह परिपूर्ति नहीं कर सकते थे, क्योंकि उनके पिता का तो देहांत हो चुका था। धीरे धीरे वेबर मानसिक रोग से ग्रसित हो गए। उन्नीस सौ अंठानवे में उनका स्नायु तंत्र बिगड़ गया तथा पाँच वर्ष से अधिक समय तक वह बीमार पड़े रहे। इस दौरान वेबर कोई काम नहीं कर सके। हालाँकि उन्होंने बार बार अध्यापन का कार्य फिर से शुरू करने का प्रयास किया, किंतु वह असफल रहे। उनकी बाहें तथा पीठ अस्थायी रूप से लकवाग्रस्त हो गई थी। वह पढ़ भी नहीं पाते थे। विश्वविद्यालय ने उन्हें सवेतन अवकाश की मंजूरी दे दी। बिना पर्याप्त काम किए विश्वविद्यालय से धन पाने के मानसिक बोझ से भी वह बहुत ज़्यादा दुखी थे।
मानसिक अस्वस्थता के कारण डॉक्टरों ने उन्हें यात्रा तथा व्यायाम करने का सुझाव दिया। अगले कुछ वर्षों में वेबर ने इटली तथा स्विट्जरलैंड का खूब भ्रमण किया। इन यात्राओं से वेबर के हालात में धीरे धीरे सुधार हुआ। 1902 में वह हाइडलबर्ग वापस आ गए तथा पुस्तकें व व्यावसायिक पत्रिकाएं पढ़ने जैसे हल्के फुल्के काम करने लगे। 1903 में आर्किव फ्यूवर सोशियाल विसेनशाफ्ट आर्किव फ्यूवर सोशियल विसेनशाफ्ट जर्मनी में सामाजिक विज्ञान की प्रमुख पत्रिका के रूप में विख्यात हुई थी। यह जो पत्रिका है यह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप लोग इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि एग्जाम में पूछ दिया जाए कि आर्की फ्यूवर सोशियल विसेनशाफ्ट जो पत्रिका है यह किस समाजशास्त्री से संबंधित है। तो इस पत्रिका के सह संपादक के रूप में max weber ने काम किया था। और इस प्रकार से एक बार फिर से वेबर की शैक्षणिक योग्यता में बहुत ज़्यादा निखार आया। 1904 में उन्होंने सामाजिक व आर्थिक मुद्दों पर, सामाजिक विज्ञानों की वस्तुपरकता के प्रश्न पर तथा Protestant ethic and the spirit of capitalism के पहले भाग के रूप में महत्वपूर्ण लेख प्रकाशित किए। उसी वर्ष एक शैक्षिक निमंत्रण पर वह अमेरिका भी गए। वेबर अमेरिका के आर्थिक विकास तथा वहाँ की संस्कृति से प्रभावित हुए। अपने इस दौरे को उन्होंने पूंजीवादी विचारधारा के सभी पहलुओं जैसे श्रम समस्या, आप्रवासी तथा राजनीतिक प्रबंधन के प्रश्नों में अपनी रुचि दिखाई। कोलंबिया विश्वविद्यालय में उन्होंने प्रोटेस्टेंट विचारधारा में प्रयोग की जाने वाली अध्ययन सामग्री को भी खोज की थी। वस्तुतः वेबर के बहुत से सैद्धांतिक जो नियम थे उनका संबंध उनकी अमेरिका यात्रा से जुड़ा हुआ है, जैसे कि प्रोटेस्टेंट नैतिकता व पूंजीवाद का प्रादुर्भाव के बीच क्या संबंध पाया जाता है। वेबर के जीवन काल के आने वाले कुछ वर्षों में उनके जीवन के जो बहुत ही अच्छे वर्ष माने जाएंगे, सामाजिक विज्ञानों की शोध पद्धति पर वेबर द्वारा लिखे गए प्रसिद्ध लेख का अंग्रेजी अनुवाद Max Weber on the methodology of social sciences नाम से प्रकाशित हुआ। तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि Max Weber on the methodology of social sciences जो है यह सामाजिक विज्ञानों में किस प्रकार की शोध पद्धति प्रयोग में लाई जाएगी, इन्हीं का वेबर द्वारा यह प्रसिद्ध लेख है, उन्हीं की यह एक किताब बना दी गई है। The Protestant ethic and the spirit of capitalism पर लिखा गया उनका प्रसिद्ध शोध प्रबंध भी इन्हीं समय में पूरा हुआ था। आगामी वर्षों में वेबर ने रूस के राजनीतिक परिवर्तनों पर अनेक महत्वपूर्ण अध्ययन भी किए थे।
1910 में वह टोनीस तथा जीमेल के जर्मनी की समाजशास्त्रीय समिति के सह संस्थापक बन गए। शैक्षणिक गतिविधियों के साथ साथ वेबर एक बार फिर से राजनीतिक बैठकों तथा वाद विवादों में शामिल होने लगे। 1918 से 1920 के वर्षों के दौरान वेबर ने सक्रिय राजनीति क्षेत्र में प्रवेश किया। यह दूस डेमोक्रेटिस पार्तेई का संस्थापक सदस्य थे। इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। हो सकता है कि एग्जाम में पूछ दिया जाए कि जो दूस डेमोक्रेटिस पार्तेई है यह आखिर में किससे संबंधित है, तो यह वेबर इसके संस्थापक थे, इसलिए आप लोग इसे ध्यान रखिएगा। 1919 में वर्साई शांति सम्मेलन में वह जर्मनी के प्रतिनिधि मंडल के सलाहकार तथा जर्मनी के नया संविधान लिखने के प्राथमिक काम में सहभागी बन गए। 1915 और 1920 के बीच राजनीतिक गतिविधियों के साथ साथ वेबर ने शैक्षिक क्षेत्र में भी बहुत अधिक योगदान किया। प्रथम महायुद्ध के दौरान उन्होंने धर्म के samajshastra पर अपना अध्ययन पूरा किया था। The religion of China, Confucianism and Taoism 1915 में पहली बार प्रकाशित हुई। The religion of India, the sociology of Hinduism and Buddhism जो कि 1916 और 17 में प्रकाशित हुई। एंशिएंट जुडाइज्म जो कि 1917 में प्रकाशित हुई। 1919 में वेबर ने म्यूनिख विश्वविद्यालय में साइंस एज अ वोकेशन तथा पॉलिटिक्स एज अ वोकेशन अपना प्रसिद्ध भाषण दिए थे। इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि science as a vocation and politics as a vocation यह किसके द्वारा भाषण दिया गया था, तो यह max weber के द्वारा दिया गया था। हालाँकि माना जाता है कि जो max weber थे वह काफ़ी राष्ट्रवादी थे, तो इस प्रकार से इन्होंने जो अपना यह भाषण दिया था उसमें उन्होंने किस प्रकार से जर्मनी की क्रांतिकारी उथल-पुथल के लिए उन्होंने प्रयास किया था, उसकी एक महत्वपूर्ण झलक इसमें दिखाई देती है। वेबर ने इस काल में विर्टशाफ्ट तथा गेसेलशाफ्ट अर्थात अर्थव्यवस्था और समाज पर भी गहन कार्य किया है। अर्थात आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिएगा कि विर्टशाफ्ट तथा गेसेलशाफ्ट किस समाजशास्त्री से संबंधित है, तो यह max weber से संबंधित है। जबकि हम लोग जानते हैं कि जो गेमेनशाफ्ट और गेसेलशाफ्ट है वह टोनी से संबंधित है।
1920 में जून के प्रारंभ में वेबर को तेज बुखार आया। शुरू में तो इसको एक फ्लू समझ के और डॉक्टर जो थे वह उनका उपचार कर रहे थे, लेकिन बाद में डॉक्टरों ने बताया कि यह निमोनिया है और फाइनली 14 जून 1920 को इस प्रसिद्ध समाजशास्त्री का देहांत हो गया। अब इनकी कुछ प्रमुख जो कृतियां हैं उसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं कि कौन-कौन सी इनकी कृतियां हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। तो अठारह सौ छियानवे में प्रकाशित हुई है the social causes of decay of ancient civilization. ये सारी पुस्तकें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, इसलिए आप लोग इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। The Protestant ethic and the spirit of capitalism जो कि 1904 से 1905 के बीच में प्रकाशित हुई थी। The religion of China, Confucianism and Taoism जो कि 1915 में प्रकाशित हुई थी। Max Weber on the methodology of social sciences जो कि 1904 से 5 के बीच में प्रकाशित हुई थी। The religion of India, the sociology of Hinduism and Buddhism यह 1916 से 1917 के बीच में प्रकाशित हुई थी। एशियंट जुडाइज्म जो कि 1917 में प्रकाशित हुई थी। जनरल इकोनॉमिक हिस्ट्री जो कि 1919 से 1920 के बीच में प्रकाशित हुई थी। द सिटी 1921 में प्रकाशित हुई थी। The theory of social and economic organisation, यह जब हम सभी जानते हैं यह कि max weber की मृत्यु 1920 ईस्वी में हो गया था, तो यह मरणोपरांत तो इनका बुक जो है पब्लिश हुआ था और इसको एम हेंडरसन तथा टालकट पार्सन्स ने इसको संपादित किया था, जो कि 1922 में प्रकाशित हुई थी। From Max Weber essays in sociology, यह भी 1906 से 1924 के बीच का यह ड्यूरेशन दिया जाता है कि इसके बीच में प्रकाशित हुई थी और इसको प्रकाशित करने या इसको संपादित करने का श्रेय जो जाता है वह है हंस एच गर्थ तथा सी राइट मिल्स। यह max weber से संबंधित इनकी प्रमुख रचनाएं थी, इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, यह था max weber ka Jeevan Parichay, जिसके बारे में हम लोग आखिर में max weber का जीवन कैसा था इसके बारे में समझे। आगे अपने लेक्चर में हम लोग इनकी जो भी कॉन्सेप्ट हैं, कौन-कौन सी अवधारणाएं इन्होंने दी हैं, उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। बस आप लोग ऐसे ही पढ़ते रहिए और मेरे साथ जुड़े रहिए। अगर कुछ भी आप लोगों को डाउट है तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर लेक्चर आप लोगों को पसंद आता है तो अपने दोस्तों में भी इसे शेयर अवश्य करिए। धन्यवाद।